IIT-JEE mains और JEE advanced mathematics की हम तैयारी कर रहे हैं। ये एक प्रॉपर और कॉम्प्रहेंसिव तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको करवाई जा रही है। हम पूरे सिलेबस को आपके पांच सेक्शंस, पांच चंक्स में डिवाइड करते हैं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो हम कर चुके हैं, इसके बाद हम कैलकुलस जो भी हम कर रहे हैं, और इसके बाद vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री आपके लिए प्लान्ड है। बहुत प्रॉपरली एक hundred percent free of cost quality online education आपको किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक हम देते हैं। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए भी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। Relations and functions, ये आपका चैप्टर चल रहा है, कैलकुलस का फर्स्ट चैप्टर, और inequalities को लेकर एक अच्छा हेल्दी और लेंदी डिस्कशन हमारा चल रहा है। लेंदी इसलिए क्योंकि ये काफ़ी इंसाइटफुल टॉपिक है जिसकी हर एक बारी की आपके लिए एक्सप्लोर करना ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे कुछ सिली सी एरर्स, कुछ बहुत ही माइन्यूट से एरर्स कमिट करते हैं और उस वजह से वो अजीबो गरीब गलतियां कर कर एग्जाम्स में आते हैं और कुछ तो भी आंसर्स लेकर आते हैं जो कि वाज़ेह भी नहीं होते, जो कि लेजिटिमेट ही नहीं होते। तो उन्हीं सारे तरीकों को एक्सप्लोर करते हैं कुछ और क्वेश्चंस के साथ। हमने साइंस की मेथड सीखी है, हमने एक मेथड सीखी है जो कि हमारी वेवी कर्व मेथड का ही वर्जन है, तो उसके थ्रू हमने क्वेश्चंस को वर्कआउट करने की आज बात की है और उसके थ्रू हम और क्लैरिटी लेंगे कि देखो चीज़ें कैसे फ्लोट होती हैं और उस पर बेस्ड क्वेश्चंस कैसे सोचे जाते हैं। जैसे ये रहा आज का आपका पहला क्वेश्चन, आप इसे पढ़िए ध्यान से, देखिए और मुझे ज़रा बताइए कि आपके हिसाब से इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। बहुत सिंपल सी सारी चीज़ें हैं, बट एक छोटी सी गलती स्टूडेंट्स कर सकते हैं, वो क्या, देखो सर ये लिखा है वन माइनस टू एक्स, तो मैं इसे थोड़ा सा ना ठीक से लिखना चाह रहा हूँ। थोड़ा सा ठीक से लिखने का मतलब कुछ नहीं होता है, इसका मतलब होता है आप इसे लिख के रखो x माइनस वन, इसे आप लिख के रखो x माइनस टू, है ना। अब मैं यहाँ से माइनस टू कॉमन ले रहा हूँ। अब जैसे ही मैंने यहाँ से माइनस टू कॉमन लिया तो ये माइनस टू यहाँ आया, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस टू कॉमन लेते ही minus one by two plus x, यानी क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x minus one by two. क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? अब एक छोटा सा काम, अब मुझे काफ़ी हद तक सिंप्लीफाइड दिख रहा है एक्सेप्ट फॉर this part, ये माइनस टू। तो क्या ये माइनस टू हम हटा सकते हैं? एक तरीका है, आप एल एच एस और आर एच एस दोनों में अगर माइनस टू से मल्टीप्लाई करते हैं, अगर मैं एल एच एस और आर एच एस दोनों को माइनस टू से डिवाइड करता हूँ, रियली सॉरी, तो मैं <clears throat> ये माइनस टू हटता हुआ देख पाऊंगा, बिल्कुल सर। तो मैं कहना चाह रहा हूँ माइनस टू से जैसे डिवाइड किया तो ये क्या बचेगा एल एच एस पर, ये बचेगा x minus one, x minus two और ये क्या हो जाना है x minus one by two. लेकिन उस जद्दोजहद में आपको ये एहसास होगा कि सर राइट हैंड साइड पर माइनस टू, अब जब आपने negative, I am really sorry, L H S और आर एच एस दोनों में एक नेगेटिव वैल्यू से मल्टीप्लाई किया है तो शैल आई से इनइक्वालिटी का साइन इन्वर्ट हो जाएगा, यानी अगर ये ग्रेटर देन जीरो था तो it should be now less than zero. तो पहले तो आपको ये समझ आना चाहिए कि ये और ये सेम क्वेश्चन है, बट ये पार्ट हमारा क्वेश्चन का थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि वन माइनस टू एक्स लिखा होता तो हमने उसे आसान बना लिया। कैसे, हमारे स्टैंडर्ड मेथड में कन्वर्ट करके जो हमने सीखी है। अब इसे कैसे वर्कआउट करेंगे, मेरा कहना है इसे वर्कआउट करना तो आसान है। क्यों आसान है? क्योंकि हम इसे अपने नंबर स्केल पर प्लॉट करके अपनी वेवी कर्व मेथड अप्लाई करके चीज़ें सोच लेंगे। कैसे, देखो ज़रा, फिर से वही बात, आप मुझे बताओ कौन कौन से क्रिटिकल पॉइंट्स आपको मिल रहे हैं। सर वन बाई टू, वन और टू, आप देख पा रहे हो इन तीन पॉइंट्स पर वो टर्मिनेट होता है।
तो मुझे तीन पॉइंट्स मिले, कौन कौन से, वन बाई टू, वन और क्या टू। आप सब इस बात से सहमत हैं? आई होप यही तीन पॉइंट्स है, वन बाई टू, वन और टू। फिर वही बात, आप कहीं से भी शुरू करिए, जैसे मान लो मैं यहाँ से शुरू करता हूँ, माइनस इन्फिनिटी से वन बाई टू के बीच में कोई भी एक वैल्यू चुन ली जाए, जैसे कि मान लो जीरो, जीरो अगर मैं यहाँ रखता हूँ तो negative negative negative, negative into negative positive, positive into negative negative, तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन बाई टू तक ये कैसा होता है, नेगेटिव। अब चूंकि हम देख पा रहे हैं इसकी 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 तीनों की पावर्स वन यानी ऑड है, तो अगर ये नेगेटिव है तो यहाँ पर ये क्या होगा, पॉजिटिव, यहाँ पर ये नेगेटिव और यहाँ पर ये पॉजिटिव। बस इतना सा ये सोचने का सारा खेल है और कोई कोई विशेष नहीं, मुश्किल बातें नहीं है यहाँ पर। और जैसे ही मैंने पता कर लिया कि कहाँ पर ये नेगेटिव है, कहाँ पर ये पॉजिटिव है, तो ये क्वेश्चन खत्म। मुझे क्या चाहिए था, मुझे चाहिए था कि एक्सप्रेशन कहाँ कहाँ नेगेटिव है। जब मुझे पता चल रहा है कि एक्सप्रेशन कहाँ कहाँ नेगेटिव है तो मैं कहूँगा एक्स की जो वैल्यूज़ होंगी, एक्स की सर जो वैल्यूज़ होंगी वो क्या होंगी। देखो नेगेटिव बनाना है इस एक्सप्रेशन को, तो नेगेटिव मुझे दिख रहा है माइनस इन्फिनिटी से वन बाई टू के बीच में और वन से टू के बीच में। क्या मैं इन्हें इंक्लूड करूं? सर इक्वल साइन नहीं लगा था तो इन्हें इंक्लूड करने का कोई औचित्य ही नहीं है, तो मैं करूंगा आंसर अपना मार्क माइनस इन्फिनिटी से, I am really sorry, minus infinity से वन बाई टू या फिर क्या वन से टू। तो इस तरीके से आप कहेंगे कि x की इन वैल्यूज़ के लिए आपका ये एक्सप्रेशन सेटिस्फाइड होगा, आपकी इनइक्वालिटी वैलिड होगी, वरना आपकी इनइक्वालिटी अपोजिट पड़ जाएगी। क्या ये बात समझ आ रही है? कोई परेशानी? ये इतने आसान से इतने सिंपल से क्वेश्चन है, इतने आसान इतने सिंपल क्यों बने? क्योंकि आपको ये मेथड पता है, आपको अब ये टेक्निक पता है, अब आप ये तरीका जानते हैं और आई होप अब इस मेथड के ज़रिए आप क्वेश्चंस आसानी से वर्कआउट कर लेंगे। ज़रा और क्लैरिटी लेते हैं, ज़रा और अच्छे से समझते हैं कुछ और क्वेश्चंस के ज़रिए। जैसे इस क्वेश्चन को देखो, सर ये क्वेश्चन तो थोड़ा अजीब लग रहा है, ये तो वैसा नहीं है जैसा हमने पढ़ा है। तो बिल्कुल आपको हाथ में बिल्कुल सजाकर चीज़ें थोड़ी दे देंगे जो जैसी दिखनी चाहिए, जो जैसी होनी चाहिए, जो जैसी लगनी या बननी चाहिए। तो क्या करेंगे सर? तो मेरा मानना है आप ज़रा इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो। सिंप्लीफाई करने का तरीका, आपके पास <clears throat> ये जो लिखा हुआ है ये क्या है sir, x minus two upon x plus two. इसे अगर उठाकर इधर लाया तो ये क्या हो जाता है सर, ये हो जाता है टू एक्स माइनस थ्री और अपॉन में कितना, four x minus one. I hope ये भी आपको दिख रहा है। अब अगर ये एक्सप्रेशन ऐसे दिख रहे हैं, है ना, और ये कितना दिख रहा है, ग्रेटर देन जीरो, तो एक तरफ तो हमारा वो पॉजिटिव या नेगेटिव वाला सॉर्ट आउट हो गया कि ये मुझे कुछ ऐसा मिला, लेकिन ये तो अभी भी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसे थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। कैसे, गौर से दिखेगा। जब मैंने इसे सिंप्लीफाई किया तो मेरा कहना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला पार्ट आप कर लो, है ना, एलसीएम वाला पार्ट। तो ये दिख रहा है एक्स माइनस टू, ये दिख रहा है फोर एक्स माइनस वन, तो मैं ऐसे मल्टीप्लाई कर दूंगा, बिल्कुल कर लो सर। तो पहले तो ये वाला पार्ट किया है ना, तो ये क्या दिख रहा है एक्स माइनस टू, और यहाँ पे आ रहा है तो ये कितना दिख रहा है फोर एक्स माइनस वन। क्या आप सब इस बात से सहमत हैं? सिमिलरली इस वाले पार्ट को इससे मल्टीप्लाई कर लो तो ये कितना हो जाता है सर, ये हो जाता है माइनस कितना, x plus two, और यहाँ से अगर मैं देखूँ तो ये कितना हो जा रहा है, ये हो जा रहा है आपका two x minus three. I hope you all agree with that, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। और डिनोमिनेटर में दोनों का प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, दोनों का प्रोडक्ट ध्यान से देखिए, डिनोमिनेटर में जो दोनों का प्रोडक्ट होगा वो होगा आपका x plus two times four x minus one. कोई तकलीफ इस बात से, कोई आपत्ति? I think अभी तक तो नहीं है। अब क्या करेंगे सर, अब मेरा कहना है आपसे मल्टीप्लाई करिए। मल्टीप्लाई जैसे ही करोगे आप तो आपको दिखेगा कि हर एक और ऊपर न्यूमरेटर में हम इसको थोड़ा क्वाड्रेटिक से लाते हुए फैक्टराइज कर सकते हैं और चीज़ें फिर से बना सकते हैं। जैसे डिनोमिनेटर को मत छेड़ो, डिनोमिनेटर तो सॉर्टेड है जैसे एक्सप्रेशन हमें चाहिए होता है, लेकिन इसमें अभी मुझे चीज़ें बहुत अच्छी नहीं दिख रही हैं। तो अच्छी दिखाने के लिए एक तरीका होगा कि पहले तो थोड़ा मल्टीप्लाई करके इसको सिंप्लीफाई करो। मैं अभी सिर्फ न्यूमरेटर वाला पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ, डिनोमिनेटर को टच नहीं कर रहा हूँ, तो मैं इस वाले पार्ट को थोड़ा सा इस तरफ सॉल्व कर ले रहा हूँ अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग, है ना। तो ध्यान से देखना, बस डिनोमिनेटर लिख रहा हूँ, पूरा क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर रहा हूँ, बस इसे थोड़ा सिंप्लीफाई कर रहा हूँ। कैसे देखो, x इंटू फोर एक्स ये कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा four x square, x into minus one that's minus x, क्या बात समझ आई। Minus two into four x ये हो जाएगा सर माइनस एट एक्स, और minus two into minus one that's plus two. आगे सुनते जाइएगा, इधर अंदर मल्टीप्लाई किया, नेगेटिव साइन से अंदर बाद में मल्टीप्लाई करेंगे, पहले देखो x इंटू टू एक्स ये कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, कितना माइनस टू एक्स स्क्वायर। आप सुन रहे हैं क्या, x into minus three minus three x और माइनस लिया तो कितना प्लस थ्री एक्स। और सुनिएगा ध्यान से, टू इंटू टू एक्स ये हो जाता है फोर एक्स और ये नेगेटिव तो ये कितना हो जाता है माइनस फोर एक्स, कोई गड़बड़ तो नहीं है। Two into three minus six और माइनस सिक्स को नेगेटिव साइन से लिया तो प्लस सिक्स। बस एक बार सिग्नेचर चेक कर लूँ, क्योंकि अगर कहीं भी कोई साइन की हमने गड़बड़ की तो पूरा आंसर गलत हो गया, इसलिए थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। फोर एक्स स्क्वायर आ रहा है, माइनस एक्स आ रहा है, माइनस एट एक्स आ रहा है, प्लस टू आ रहा है, बढ़िया है ना। Two x square negative sign के साथ प्लस सिक्स, बिल्कुल सही बात। फिर आपका आ रहा है फोर एक्स नेगेटिव साइन के साथ और माइनस थ्री एक्स यानी प्लस थ्री एक्स, बिल्कुल सही है ना। इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई अगर मैं करूं तो देखो ध्यान से देखना भाई, four x square minus two x square कितना आ जाएगा सर, ये होगा आपका टू एक्स स्क्वायर है ना। और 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 क्या दिख रहा है भाई, और देखो सर आप यहाँ पर समझना है ना, मैं ऐसे लिख लेता हूँ, ये माइनस एक्स और ये माइनस एक्स कितना minus two x, minus two x minus eight x कितना माइनस टेन एक्स, और सिक्स प्लस टू कितना हो जा रहा है एट हो जा रहा है, है ना। तो न्यूमरेटर आपका कुछ ऐसा आ रहा है two x square minus ten x plus eight. अब एक छोटी सी बात मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, देखो इस पूरे में से मैं टू अगर कॉमन ले लेता हूँ तो ये क्या दिखेगा, ये दिखेगा two times x square minus five x plus four. I hope आप सबको ये बात समझ आ रही है जो मैं लिख रहा हूँ, x square minus five x plus four, बहुत बढ़िया है ना। अब देखो ध्यान से देखना, इस पूरे न्यूमरेटर को मैं इस एक्सप्रेशन से रिप्लेस कर रहा हूँ, x square minus five x plus four, है ना। तो ये कितना हो जा रहा है भाई, ये आपका रहा है two times x square minus five x plus four, है ना, divided by what, divided by आपका ये एक्सप्रेशन जो कि है एक्स प्लस टू और फोर एक्स माइनस वन, है ना। ये क्या है आपका एक्स प्लस टू और, और फोर एक्स माइनस वन, सही है क्या? I hope ये बात आप सब समझ पा रहे हो, ये जो हमने किया है एक्स प्लस टू और फोर एक्स माइनस वन। अब एक छोटा सा काम हम करते हैं, मैं यहाँ से फोर कॉमन ले रहा हूँ। वैसे ये भी ऐसा लिखा रहे तो आपको कोई परेशानी नहीं होना चाहिए, बट चूंकि आपको आदत नहीं है तो इसलिए मैं लिख देता हूँ फोर एक्स माइनस वन में से अगर मैंने फोर कॉमन ले लिया तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, है ना। ये कितना दिख रहा है, one by two, one by two का टू उधर भेज दिया या टेक्निकली प्लस टू से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया, तो शैलाई से ये पार्ट तो ऐसा हट जाना तय है। और ये क्या दिख रहा है मुझे, क्योंकि प्लस टू से दोनों तरफ मल्टीप्लाई किया तो साइन चेंज नहीं होगा, ये अभी भी आपका ग्रेटर देन जीरो ही रहेगा। मेरा आपसे कहना है क्या मैं इस न्यूमरेटर का कुछ कर सकता हूँ? देखो मैं माइनस फाइव को लिख सकता हूँ minus four x minus x, है ना। मैं माइनस फाइव एक्स को क्या लिखने में इंटरेस्टेड हूँ, मैं इसे लिख रहा हूँ minus four x minus x. ऐसा क्यों किया, I hope आपको समझ आ रहा है। माइनस फोर माइनस वन का प्रोडक्ट प्लस फोर और इनका सम माइनस फाइव एक्स, है ना। अब अगर मैं फैक्टराइज करता हूँ तो एक फैक्टर तो दिखना क्या तय है, एक्स माइनस फोर, है ना। यहाँ से भी एक्स माइनस फोर, यहाँ से भी एक्स माइनस फोर, लेकिन यहाँ से आप कॉमन क्या ले लेंगे, माइनस वन। तो दूसरा फैक्टर क्या बन जाएगा, दूसरा फैक्टर बन जाएगा एक्स माइनस फोर, है ना, एक्स माइनस वन, I really sorry, बिल्कुल सही बात है। डिनोमिनेटर में तो तय है क्या क्या दिख रहा है, तो डिनोमिनेटर में एक्स प्लस टू और x minus one by four दिख रहा है, और हमें ये कैसा चाहिए, हमें चाहिए ग्रेटर देन जीरो। अब क्या, अब ये क्वेश्चन खत्म। अब इस क्वेश्चन में हम क्या अप्लाई करेंगे, अपनी वेवी कर्व मेथड, या जिसे आप कह लेते हैं साइन स्कीम मेथड, जिसमें आप माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक जाते हैं। तो गौर से देखना, मेरे पास जो नंबर्स हैं क्या क्या हैं। सबसे छोटा फैक्टर आपका ये जो नंबर आ रहा है वो आ रहा है माइनस टू, तो यहाँ से शुरू करिए माइनस टू, फिर क्या वन बाई फोर, वन और फोर, है ना, तो यहाँ कहीं आपको मिल जाएगा वन बाई फोर, फिर आपको क्या मिलेगा भाई वन, है ना, और फिर क्या मिलेगा आपको फोर। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? तो इस तरीके से आपको नंबर्स मिलेंगे, है ना। अब क्या, अब गौर से सुनना, सही लिखा है क्या, minus two, one by four, one और फोर। फिर वही बात, शुरुआत कहीं से तो करनी है। देखो सबकी power one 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 है, ऑड है, तो प्लस माइनस प्लस माइनस या माइनस प्लस माइनस प्लस ऑल्टरनेट चलता रहेगा, कुछ सोचने की जरूरत नहीं। बस किसी भी जोन में सिग्नेचर ढूंढ लो, किसी भी जोन में, यहाँ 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 कहीं भी ढूंढ लो, जहाँ आपका मन हो, जहाँ आपको ठीक लगे। देखो मेरी सहूलियत क्या होती है, नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में जीरो आता है, तो मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, मैं जीरो के लिए ढूंढ रहा हूँ, यहाँ कहीं जीरो होगा तो इस जोन को देख रहा हूँ मैं। आप मेरी बात सुन, आपको जहाँ ठीक लगे वहाँ कर सकते हो। तो जीरो रखा, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, तीन नेगेटिव एक पॉजिटिव, तो क्लियर सी बात है नेगेटिव है, यानी ये जोन नेगेटिव है, तो ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव। क्या आप मेरी बात समझ पाए? अब हमसे इसको क्या मांगा है, वो कह रहा है ये एक्सप्रेशन पॉजिटिव होना चाहिए। तो एक्सप्रेशन किसके लिए पॉजिटिव होगा सर? ये एक्सप्रेशन पॉजिटिव होगा किस किस के लिए?
माइनस इन्फिनिटी से minus two, one by four से वन और फोर से इन्फिनिटी। तो आपका आंसर क्या आप मार्क करेंगे, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू। ओपन ब्रैकेट ही लगाएंगे क्योंकि इक्वल टू जीरो है ही नहीं। और सबसे ज़रूरी और ख़ास बात कि सर इस दरमियान आपने ये तो नोटिस किया है ना कि माइनस टू और वन बाय फोर तो हम वैसे भी नहीं ले सकते थे। खैर आपको किसी भी चीज़ को नहीं लेना है, ये क्रिटिकल पॉइंट्स टर्मिनेट होने वाले पॉइंट्स को वैसे भी नहीं लेना है, है ना। माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू और इसके साथ और क्या क्या लेना है आपको, वन बाय फोर से वन, सब पर ओपन ब्रैकेट आने हैं भाई क्योंकि इक्वल टू का साइन वैसे भी नहीं है। और क्या सर, फोर से इन्फिनिटी। I think एक आसान सा क्वेश्चन था जिसमें कोई नई विशेष बात नहीं थी, पर क्या मेरा जो मोटिव है आपको सिखाने का, wavy curve method, sine scheme method, जिसके थ्रू आपको चीज़ें बिल्ड करवाई जा रही हैं, अच्छे से समझ आ रही हैं। स्क्रैच से जे डब्ल्यू एडवांस लेवल तक हम हर एक चीज़ पढ़ रहे हैं, अगर आप ठीक से चीज़ें समझें तो। एक और क्वेश्चन के थ्रू और क्लैरिटी लेते हैं ताकि आप और अच्छे तरीके से चीज़ें समझ पाएँ। जैसे कि ये क्वेश्चन है, अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है वो, मेरा कहना है आप पहले तो ये समझो, बड़ी ही सिंपल सी बात कि आप ये जो अंडर रूट के अंदर वन माइनस एक्स लिखा हुआ है इसको लेकर आपका क्या ओपिनियन है। मेरा ओपिनियन तो बड़ा सॉर्टेड सा है सर, आप <clears throat> दोनों साइड को अलग अलग सॉल्व करो, थोड़ा ध्यान से सॉल्व करो, आपको चीज़ें समझ आएंगी। जैसे कि मेरा आपसे कहना है ये क्या लिखा हुआ है अंडर रूट के अंदर वन माइनस एक्स, पहले इसको ध्यान से देखो। मेरे लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है कि अगर कोई लिख कर दे दे कि अंडर रूट के अंदर वन माइनस एक्स, तो सर सारी बातें बाद में, पहले तो ये बताओ वन माइनस एक्स का मैं क्या करूँ। मैं कहूँगा अंडर रूट के अंदर अगर कुछ लिखा हुआ है तो मेरा जो दिमाग कहता है वो ये कहता है कि हमेशा ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, ये हमेशा greater than equal to zero होना चाहिए क्योंकि अंडर रूट के अंदर है। तो इससे मुझे क्या पता चल रहा है, इससे मुझे पता चल रहा है कि एक्स जो है आपका वो हमेशा less than equal to one होना चाहिए। ये कंडीशन आपको समझ आ रही है जब आपसे कोई कह रहा है कि x जो है आपका वो less than equal to one होना चाहिए, मतलब x technically अब आपका हमेशा इस तरीके से बिहेव करेगा। अच्छा एक और बात गौर से सुनना, इसे थोड़ा ध्यान से देखो। यहाँ पर ये कह रहा है, ये तो इसने कहा इस वाले पार्ट ने, अच्छा इस वाले पार्ट ने भी तो कुछ कहा आपसे, इस वाले पार्ट ने क्या कहा, x ने कहा कि मैं किसी वैल्यू के अंडर रूट से बड़ा हूं। X ने कहा आपसे कि मैं किसी वैल्यू के अंडर रूट से बड़ा हूं। अच्छा अंडर रूट की मिनिमम वैल्यू क्या होती है सर, अंडर रूट की मिनिमम वैल्यू होती है जीरो। तो x ने क्या कहा कि मैं जीरो से तो मिनिमम बड़ा हूं। तो मैं इन दो बातों से एक बड़े ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंक्लूजन की तरफ आया या पहुंचा कि सर आपका जो टेक्निकली x है वो ये कहना चाह रहा है कि मैं वन से तो यहाँ पर छोटा हूँ या उसके इक्वल हूँ और ज़ीरो के इक्वल या उससे बड़ा हूँ। तो इन दोनों बातों का कॉमन कंक्लूजन क्या होगा, इन दोनों बातों का कॉमन कंक्लूजन ये होगा कि x कहना ये चाह रहा है कि मैं ज़ीरो से वन के बीच हूँ। तो सबसे पहली एक ज़रूरी कंडीशन हमें जो मिली वो ये कि सर x को ज़ीरो से वन के बीच ही रोक के रखना होगा। ये बात आप समझ पा रहे हो क्या? तो सबसे पहला क्लू तो यही कि आप ये मत भूलना सर कि आपका आंसर जो है उसमें x बोलता है कि मुझे आप ज़ीरो से वन के बीच ही रखो, इसके अलावा मत जाना, क्योंकि मैं ज़ीरो से छोटा हो नहीं सकता, क्योंकि x जो है वो इसके अंडर रूट से बड़ा है, अंडर रूट मिनिमम ज़ीरो होता है। दूसरी बात, वो वन से बड़ा हो नहीं सकता, क्योंकि वन माइनस एक्स में अगर x की वैल्यू वन से बड़ी रख दी तो ये नेगेटिव हो जाएगा और अंडर रूट के अंदर नेगेटिव वैल्यू का कोई औचित्य ही नहीं है। तो सबसे पहली ज़रूरी बात कि मुझे x को ज़ीरो से वन के बीच ही मेंटेन करना है। कंडीशन, रिक्वायरमेंट, नीड समझ आई, अच्छी बात है सर, ये बात हमने मान लिया आपकी। तो क्या, तो मेरा कहना है अब हम क्वेश्चन ट्राई करते हैं, पर ये कैसे निकाला समझ आया, ये प्योर शेयर ऑब्जर्वेशन था हमारा, है ना। यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ूँ तो देखना ध्यान से, काम की चीज़ें हैं, गौर से सुनते जाइएगा, अच्छे से समझना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब क्या सर, अब अगर मैं आपसे पूछूँ तो बताओ ये एक्सप्रेशन को लेकर आपको क्या लग रहा है? सर ये लग रहा है x is greater than under root over one minus x. तो सजेशन यही है, in order to get rid of this under root let's square both the sides. Why am I squaring? क्योंकि सर पॉजिटिव है, x एनीवे जीरो से बड़ा है, ये अंडर रूट वाला पार्ट है तो, तो पॉजिटिव है, चूंकि दोनों वैल्यूज पॉजिटिव है तो इनका स्क्वायर किया जा सकता है, इसलिए अगर मैं स्क्वायर करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा वन माइनस एक्स। आपको बात समझ आ रही है मैं ऐसा क्यों कर रहे हैं? बस आप ऐसे ही स्क्वायर नहीं कर देते हो, मुझे दिख रहा है कि दोनों ही वैल्यूज आपकी पॉजिटिव है तो दोनों का स्क्वायर भी आपस में वही इनइक्वालिटी, वही इनइक्वेशन मेंटेन करेगा। ये बात आपको समझ आई। अब क्या, अब सुनिएगा ध्यान से, <clears throat> यहाँ से इसे अगर थोड़ा रीराइट करूँ तो ये मुझे क्या दे रहा है, ये मुझे दे रहा है एक्स स्क्वायर, है ना, माइनस एक्स को इधर लाए, माइनस एक्स को इधर लाए तो प्लस एक्स और वन को इधर लाए तो minus one, and this is greater than zero. सही है क्या, x square plus x minus one. अब फिर वही बात, क्या मैं स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म पे काम करूं? पर देखो गड़बड़ ये है सर, सम चाहिए वन और प्रोडक्ट चाहिए माइनस वन, थोड़ा मुश्किल होगा। तो मैं काम करता हूँ श्रीधर आचार्य मेथड लगाता हूँ, है ना। मेरे पास एक क्वाड्रेटिक है, आप याद करो अगर हमने बात की थी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशंस की तो मैं आपको थोड़ी सी चीज़ें याद दिलाता हूँ। वैसे तो इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी मैं याद दिला के रख देता हूँ। A x square plus b x plus c की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो चाहिए जब मुझे पता हो कि इस क्वाड्रेटिक के रूट्स हैं अल्फा और बीटा। तो ये पॉजिटिव कहाँ से कहाँ तक होता है, ये पॉजिटिव माइनस इन्फिनिटी से, माइनस अल्फा क्यों लिख रहा हूँ मैं, रियली सॉरी, माइनस इन्फिनिटी से अल्फा तक या फिर बीटा से इन्फिनिटी तक होता है। खैर ये बात रटने की ज़रूरत नहीं है, ये बात मैं आपको फिर से समझा दूंगा। जैसे कि आप तो क्वेश्चन बोलो, क्वेश्चन क्या है भाई, क्वेश्चन है x square plus x minus one, question है x square plus x minus one and you want this to be greater than zero. एक काम करते हैं, थोड़ा सा ना श्रीधर आचार्य मेथड से आप अभी इस क्वेश्चन को भूल जाओ और मुझे अल्फा और बीटा निकाल के बताओ। अगर एक आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है ना, वो क्या होती है, x square plus x minus one is equal to zero. तो इसके रूट्स क्या होते हैं, रूट्स यानी एक्स की वैल्यूज, यानी क्या अल्फा और बीटा की वैल्यूज, तो वो आप क्या लिखते हैं माइनस बी, माइनस बी यानी minus one plus minus under root over b square minus four a c, so one का square one minus four into minus one, I hope आप समझ पा रहे हो, तो कितना हो जाएगा plus four upon टू ए यानी कितना टू, तो कितना आ जा रहा है minus one plus minus under root five upon two, यानी आपके अल्फा और बीटा की जो वैल्यूज आ रही हैं उन पर ज़रा बात कर लेते हैं, गौर से सुनिएगा। जो आपकी अल्फा और बीटा की वैल्यूज आ रही है, मैं मान के चल रहा हूँ कि अल्फा जो है वो बीटा से छोटा है, है ना। नेगेटिव वाली वैल्यू अल्फा हो जाएगी तो वो क्या हो जाएगा सर, अल्फा जो होगा आपका वो होगा minus one minus under root five divided by two. I hope आपको ये बात समझ आ रही है। और जो बीटा होगा वो क्या हो जाएगा सर, बीटा जो होगा वो हो जाएगा आपका minus one plus under root five divided by two. कोई तकलीफ, कोई आपत्ति, कोई परेशानी? अगर इसे मैं थोड़ा और बेहतर तरीके से लिखना चाहूँ तो क्या मैं इसे ऐसा लिख सकता हूँ, थोड़ा सा सिंप्लीफाइड मैनर में, ध्यान से देखना। अल्फा को मैं लिखूँ तो नेगेटिव साइन कॉमन ले लिया तो ये हो जाता है under root five plus one with of course a negative sign divided by two, है ना। और अगर मैं बीटा को लिखना चाहूँ तो बीटा को क्या मैं लिख सकता हूँ, ध्यान से देखना, under root five minus one divided by two. I hope ये जो बातें लिखी गई हैं इनसे तो कोई परेशानी नहीं है, अच्छी सिंपल साधारण सुलझी हुई बातें हैं सब। चलो अब सीधी सी बात है स्टूडेंट्स, इस एक्सप्रेशन को x square plus x minus one को क्या मैं लिख सकता हूँ, ध्यान से देखना, एक्स है ना माइनस अल्फा, आप सुन रहे हैं क्या, इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, एक्स माइनस अल्फा। तो एक्स माइनस अल्फा मतलब क्या, एक्स माइनस आपका अल्फा क्या है, वो है negative of one plus under root five divided by two. क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? और इसे मैं क्या लिखूंगा, x minus beta. X minus beta मतलब ये वाला एक्सप्रेशन जो कि क्या है भाई, जो कि है आपका वन, I am really sorry, जो कि है आपका under root five minus one divided by two. क्या आप मेरी बातें समझ पा रहे हो भाई? और ये एक्सप्रेशन हमें चाहिए ग्रेटर देन जीरो। बहुत कंफ्यूजिंग, बहुत कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं हो रहा है ये। Technically x square plus x minus one आपका क्वाड्रेटिक ही है, लेकिन उसे मैंने एक्स माइनस अल्फा और एक्स माइनस बीटा फॉर्म में लिखा है। ऑल्दो उसके अल्फा और बीटा थोड़े से ट्रिकी हैं। आप चाहते तो आंसर इससे भी लिख सकते थे, पर मैं कहना चाह रहा हूँ कि थोड़ा इससे सीखो, इससे इससे सीखो, कोई बुराई नहीं है, है ना। तो ये कुछ एक एक्सप्रेशन आ रहा है। अब मैं अगर वापस अपनी वेवी कर्व मेथड अप्लाई करूँ तो x square plus x minus one ही आपका क्वेश्चन है, लेकिन उसे हमने इस तरीके से स्प्लिट किया है। और अगर उसे मैं नंबर स्केल पर आपके लिए प्लॉट करूँ, जो कि इतना करने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, आपको दिखना चाहिए, बट फिर भी सर कहीं ना कहीं माइनस इन्फिनिटी होगा, कहीं ना कहीं इन्फिनिटी होगा, और कहीं ना कहीं आपके ये दो रूट्स होंगे, कौन कौन, अल्फा और बीटा, जो कि टेक्निकली क्या है, अल्फा जो है आपका वो है minus of one plus under root five, negative of one plus under root five divided by two, है ना। और बीटा क्या है, बीटा है under root five minus one by two, वो कितना है under root five minus one divided by two, ये आपका बीटा है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? तो सर सीधी सी बात है, ये आपका ऐसे ही चलेगा, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, बट फिर भी आपको कंफ्यूजन है तो ये नेगेटिव वैल्यू है, ये पॉजिटिव वैल्यू। आप देखो ना, under root five plus one कुछ पॉजिटिव होगा, अपॉन टू पॉजिटिव होगा, लेकिन ये पूरा नेगेटिव हो जाएगा। ये टू पॉइंट समथिंग कुछ होगा, उसमें से वन सब्ट्रैक्ट होगा तो पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव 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 होगा। तो ये एक नेगेटिव वैल्यू है, ये एक पॉजिटिव वैल्यू है। तो क्या इन दोनों के बीच में जीरो होगा, और अगर इन दोनों के बीच में जीरो होगा तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू देखो जीरो जीरो माइनस वन, तो ये हो जा रहा है नेगेटिव। आप मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? यानी फिर वही बात, क्वाड्रेटिक में एनीवे यही चलेगा, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। हमसे क्या चाहते हैं वो, हमसे चाहते हैं कि आप इस एक्सप्रेशन को पॉजिटिव बनाइए।
वो चाह रहा है कि आप इस एक्सप्रेशन को पॉजिटिव बनाइए। पॉजिटिव कहाँ बन रहा है सर? ये एक्सप्रेशन पॉजिटिव बन रहा है माइनस इन्फिनिटी से यहाँ तक और बीटा से इन्फिनिटी तक। तो इसके अकॉर्डिंग जो आंसर होगा, इसके अकॉर्डिंग जो आंसर होगा वो क्या होगा? इसके अकॉर्डिंग जो आंसर आएगा वो कहेगा कि सर एक्स जो है आपका वो माइनस इन्फिनिटी से कहाँ तक, अल्फा, अल्फा कितना है सर? अल्फा है आपका negative of one plus under root five divided by two तक होना चाहिए, या फिर वो कहाँ तक होना चाहिए, गौर से सुनना, या फिर वो कहाँ तक होना चाहिए, वो मैं एक सेकंड देख लेता हूँ। बीटा की वैल्यू, बीटा की वैल्यू कितनी है, under root five minus one है ना। बीटा की वैल्यू कितनी है भाई? बीटा की वैल्यू है under root five minus one by two से लेकर इन्फिनिटी तक होनी चाहिए। लेकिन यहाँ तो कॉन्ट्रडिक्शन है, यहाँ तो सर एक कॉन्ट्रडिक्शन है। कॉन्ट्रडिक्शन क्या है सर? कॉन्ट्रडिक्शन ये है कि इसके अकॉर्डिंग एक्स की ये वैल्यू, पर एक मिनट हमने क्वेश्चन की शुरुआत में भी तो कुछ निकाला था। क्वेश्चन की शुरुआत में इसने ही कहा था कि सर एक्स को जीरो और वन के बीच ही रखना। आपको प्रॉब्लम समझ आ रही है क्या? इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम जो हमको दिख रही है सभी को, इस क्वेश्चन में एक अच्छी प्रॉब्लम है और मजेदार प्रॉब्लम है और वो बहुत बेहतरीन सी प्रॉब्लम है। वो आपको काफ़ी कुछ सिखाएगी, काफ़ी कुछ दिखाएगी और काफ़ी कुछ कहने कहेगी। जैसे सुनना, मैं आपको नंबर स्केल पे सारी चीज़ें प्लॉट करवा के दिखाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ आए, है ना। देखना, यहाँ कहीं आपका माइनस इन्फिनिटी होगा और उस एंड में आपका क्या होगा, प्लस इन्फिनिटी। क्या आप सब इस बात से सहमत हैं? अच्छा, यहाँ कहीं आपका अल्फा होगा जो कि क्या था, जो कि मेरे ख्याल से था आपका negative of one plus under root five divided by two, है ना। और यहाँ कहीं आपका बीटा होगा। बीटा क्या था भाई? बीटा को गौर से देखो सर, बीटा था under root five minus one by two, beta था आपका under root five minus one by two, है ना। अब ऑफकोर्स ये एक नेगेटिव वैल्यू है तो इसके थोड़ा इधर क्या होगा, जीरो होगा। अब मुझे आप बताओ वन किधर होगा, वन को लेकर आपका ओपिनियन बता दो, बात खत्म, सोच के देखना। Under root five two point something कुछ होता है, टू पॉइंट टू मान लो थोड़ी देर के लिए, है ना, टू पॉइंट टू फाइव, तो टू पॉइंट टू माना तो टू पॉइंट टू में से वन सब्ट्रैक्ट किया तो वन पॉइंट टू। आप सुन रहे हैं क्या? वन पॉइंट टू को टू से डिवाइड किया तो शलाई से ही हो जाता है जीरो पॉइंट सिक्स। मतलब टेक्निकली मैं सही बोल रहा हूँ क्या, वन पॉइंट टू को अगर टू से डिवाइड किया है ना तो जीरो पॉइंट सिक्स है ना, तो टेक्निकली शलाई से जीरो पॉइंट सिक्स के आगे ही वन होगा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ वो सुनना। एक ने आपसे कहा, एक ने आपसे कहा कि आपका आंसर सर जीरो से वन के बीच होना चाहिए। ये आपने पहले निकाला था, उसका मत था, उसने कहा था कि अपना आंसर आप जीरो से वन के बीच ही रखना, वरना x को आप जीरो से छोटा करोगे तो आपकी इनइक्वालिटी में गड़बड़ होगी, और x को अगर आप वन से बड़ा करोगे तो भी गड़बड़ होगी। तो x जीरो से वन के बीच ही रहे तो अच्छा है। लेकिन एक शख्स और आए, उन्होंने कहा कि सर मेरे अकॉर्डिंग तो आंसर, मेरे अकॉर्डिंग तो आंसर आपका यहाँ से यहाँ तक कुछ भी ले लेना, और यहाँ से यहाँ तक कुछ भी ले लेना, मतलब या तो आप अल्फा से छोटा रखना, यानी minus one by under minus one plus under root five by two से उसे छोटा रख लेना, या फिर under root five minus one by two से हमेशा बड़ा रख लेना। इन दोनों में से कुछ भी कर लेना चलेगा। तो मुझे दोनों को खुश रखना है, मुझे कहना है कि मैं आपकी भी बात मानूंगा और आपकी भी बात मानूंगा, क्योंकि इसने कुछ कहा और इसने कुछ कहा, इसने कहा ये करो, इसने कहा ये करो, तो मैं तो वो वैल्यू ढूंढूंगा ना जहाँ पे दोनों खुश रहें, जहाँ पे दोनों सेटिस्फाइड हो, जहाँ पे मैं दोनों को ओके बोल पाऊँ कि हाँ ठीक है, मैंने आपकी भी बात मानी और आपकी भी बात मानी, ताकि मैं किसी को भी गुस्सा ना कर पाऊँ, कोई भी ऑफेंड ना हो और हर एक बात मेरी सेटिस्फाइड चले और खुशी खुशी हम आंसर तक सहमति से, सर्व सहमति से, एक कंप्लीट कंसेंसस के साथ आ पाए, क्योंकि ना मैं इसे वायलेट करना चाह रहा हूँ ना मैं इस रूल को वायलेट करना चाह रहा हूँ। तो ये कह रहा है बहुत सारी एक्स की वैल्यूज़ हैं, ये भी कह रहा है एक्स की बहुत सारी वैल्यूज़ हैं। मैं कह रहा हूँ एक मिनट, आप कॉमन कंसेंसस पे आ जाओ, आप बता दो ऐसी कौन सी वैल्यूज़ है जहाँ पे आप भी खुश हो और आप भी खुश हो। तो मैं दोनों का इंटरसेक्शन ढूंढ रहा हूँ। आपको प्रॉब्लम समझ आ रही है? यूनियन मतलब और, इंटरसेक्शन मतलब एंड, मतलब मुझे ये भी चाहिए और ये भी चाहिए, तो दोनों कहाँ खुश होते हैं, दोनों का कॉमन पार्ट। और अगर मैंने दोनों का कॉमन पार्ट खोजा, अगर मैंने दोनों का कॉमन पार्ट खोजा तो वो कहता है सर देखो यहाँ पे ये तो है लेकिन ये नहीं है, तो यहाँ से चलो आप, फिर यहाँ से चलते रहो चलते रहो चलते रहो चलते रहो चलते रहो चलते रहो यहाँ तक, और वन पर आओ, और वन पर ये भी है और ये भी है, पर वन के आगे ये है पर ये नहीं है। अच्छा इससे पीछे ये है लेकिन ये नहीं है, यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, और इससे पीछे सिर्फ ये है ये नहीं है। तो ये जो हिस्सा आपके लिए बनाया गया है ये दोनों के लिए कॉमन है, मतलब यहाँ पर दोनों खुश हैं। तो मैं कहूँगा कि x की जो फाइनल वैल्यूज़ होंगी जहाँ पर वो सेटिस्फाई होगा वो क्या होगा, under root five minus one divided by two. Open bracket क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पर ये तो है लेकिन ये नहीं है, समझ रहे हो क्या, दोनों का होना ज़रूरी है। अच्छा फिर क्या लिया वन, और वन पर ओपन ब्रैकेट या क्लोज्ड ब्रैकेट, वन पर ओपन ब्रैकेट या क्लोज ब्रैकेट, देखो वन पे ये भी है और वन पे ये भी है, मतलब वन पर आपका कैसा ब्रैकेट भाई, क्लोज्ड ब्रैकेट। इस तरीके से आप कहेंगे कि x की इन वैल्यूज के लिए under root five minus one by two से वन के बीच की ये जो इतनी सारी वैल्यूज है ना, इनमें से कोई सी भी वैल्यू उठा के रख देना आप, आपकी ये इनइक्वालिटी हमेशा सेटिस्फाइड रहेगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने कभी भी x की वैल्यू इसके बियॉन्ड कुछ रखी तो फिर गड़बड़े होना शुरू होंगी, फिर गड़बड़े होंगी। कभी ये कुछ अच्छा आ जा रहा होगा, ये नहीं आएगा, ये आ जाएगा तो ये नहीं आएगा, मतलब दोनों बातें सेटिस्फाई नहीं हो पाएंगी और गड़बड़ होगी, कॉन्ट्राडिक्शन आएगा। आप समझ रहे हैं मैं जो कह रहा हूँ? I hope आपको बातें अच्छे से समझ आ रही हैं और बातें बहुत अच्छे से क्लियर हो रही हैं। मैं बस आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, गौर से सुनना, हमने जब क्वेश्चन को सॉल्व किया, हमने जब क्वेश्चन को सॉल्व किया तो हमें दो बातें पता चली। हमें दो बातें क्या पता चली? हमें एक कंडीशन पता चली पहली, हमने बोला ये कंडीशन तो होनी चाहिए, और हमने बोला इसके साथ साथ एक और कंडीशन होनी चाहिए, तो हमारी दूसरी कंडीशन भी आ गई। आप समझ पा रहे हो क्या? तो हमें दो कंडीशंस मिली है ना।
तो जब हमारे क्वेश्चन में लग गया एंड, एंड मतलब this as well as this, मतलब ये तो सेटिस्फाई हो ही हो, बशर्ते ये भी सेटिस्फाई हो। तो हम कहेंगे कि इसकी जो भी कंडीशन है वो इंटरसेक्शन, इसकी जो भी कंडीशन है वो, उनका हम कॉमन पार्ट लेंगे। तो एंड लगते ही हम क्या यूज़ करेंगे, इंटरसेक्शन। और हम ये बात जानते हैं कि और लगते ही हम क्या यूज़ करेंगे, यूनियन। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज हैं जो पूरे maths में काम आएगी, तो इन्हें याद रखना कि जब जब एंड से हम इनकाउंटर करेंगे तो इंटरसेक्शन लेंगे, जब जब हम और से इनकाउंटर करेंगे तो हम यूनियन लेंगे। बात सिंपल सी है जनाब, अच्छे से समझ आई क्या? अगर ये बात समझ आ गई है तो क्या मैं आगे बढ़ूँ अगले क्वेश्चन की तरफ? ये रहा अगला क्वेश्चन जो बिल्कुल सिंपल स्टैंडर्ड वेवी कर्व का एप्लीकेशन है और इसे हम फटाफट करके नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। ये पार्ट हम कई दफ़ा कर चुके हैं तो इसमें कोई मुश्किल आपको नहीं होनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। अब फटाफट हम करेंगे और फटाफट अपना सोल्यूशन लिखेंगे, है ना। नंबर स्केल बनाया माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी। पहले तो वो पार्ट देख लो जहाँ पे पावर इवन है। तो सर एक तो ये पावर इवन है और ये पावर इवन है, तो यहाँ पे थोड़ा सा केयरफुली हम देखेंगे। क्यों, सुनना ध्यान से, मैं शुरू करता हूँ। देखो zero minus two plus one plus three by two plus three, है ना। तो सबसे छोटी वैल्यू जो मिल रही थी मेरे ख्याल से माइनस टू, तो मैं शुरुआत करता हूँ किससे, माइनस टू से। माइनस टू के बाद क्या मिलेगा सर, देखो माइनस टू के बाद आगे बढ़े तो क्या मिलेगा, जीरो, तो यहाँ पे कहीं मुझे जीरो मिलेगा। फिर क्या, फिर मिलेगा वन, तो मैंने ले लिया ये सर वन। फिर वन के आगे थोड़ा गए तो क्या मिल जा रहा है सर, फिर मिल रहा है थ्री बाई टू। आप देख पा रहे हो ना कैसे हम सोच रहे हैं। और यहाँ क्या मिल रहा है, यहाँ मिल रहा है आपको थ्री। तो बहुत बढ़िया, ये तो बात हमारी सॉर्ट आउट हो गई। अब क्या, अब सुनो सर ध्यान से देखना, डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो सोचने की जरूरत नहीं है, लेकिन बस ये बात याद रखो कि जो ये माइनस टू आपका था, है ना, ये जो माइनस टू आपका था, इसके दोनों तरफ आपकी वैल्यूज चेंज होंगी, इसके दोनों तरफ वैल्यूज सॉरी सेम रहेंगी, तो यहाँ पर थोड़ा केयरफुल रहिएगा। और एक ये जो आपका पावर फोर इवन है, है ना, तो ये जो थ्री है इसके भी दोनों तरफ आपकी वैल्यू सेम रहेंगी, मतलब दोनों जोन या तो पॉजिटिव या दोनों ही नेगेटिव रहेंगे। ये बात हम डिस्कस करके आ चुके हैं। अब अगर मैं कहीं से भी शुरू करूँ, left hand side right side, कहीं से भी किसी भी सेगमेंट से शुरू करूँ, आप बातें सुनते चले आना, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू के बीच में कोई भी वैल्यू मुझे बताओ। पहली बात तो ये दोनों पावर इवन है, तो इन दोनों को तो सोचने की जरूरत ही नहीं है, है ना। तो क्वेश्चन आपका बॉइल डाउन हो रहा है इन फैक्टर्स पर, इस पर, इस पर और इस पर, ये तीन फैक्टर्स ही आपका क्वेश्चन सॉल्व करवा देंगे। तो सोचना, माइनस टू और माइनस इन्फिनिटी के बीच कोई भी वैल्यू ले लो। लेट्स से मैंने लिया क्या, माइनस टेन, मैंने ले लिया माइनस टेन, माइनस टेन जैसे ही लिया, वैसे तो आप राइट मोस्ट साइड से भी शुरू कर सकते हो और वहाँ पे आपको पॉजिटिव साइन ही मिलना है। क्यों मिलना है, क्योंकि अब सब थ्री से बड़े हैं ना, आप ऐसा भी सोच सकते हो, सब थ्री से बड़े, सारी वैल्यू थ्री से बड़ी है। अब अगर सारी वैल्यू थ्री से बड़ी है तो आप सोच के देखो ना, थ्री से बड़ी कोई भी वैल्यू जैसे कि टेन, तो टेन पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, तो टेक्निकली ये जोन क्या आएगा, पॉजिटिव। अब थ्री पर आपकी जो पावर है वो इवन है, तो ये भी क्या होगा, पॉजिटिव। अब थ्री बाई टू पर तो पावर कैसी है, ऑड, तो ये हो जाएगा नेगेटिव। वन पर पावर कैसी है, ऑड, तो नेगेटिव के बाद ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। जीरो पर पावर कैसी है, ऑड, तो पॉजिटिव के बाद ये कैसा हो जाएगा, नेगेटिव। माइनस टू वाले फैक्टर पर पावर क्या है, इवन, तो ये भी क्या रहेगा, नेगेटिव। बस ये क्वेश्चन खत्म।
ये क्वेश्चन खत्म हो गया है जनाब। ये क्वेश्चन क्यों खत्म हो गया है सर? क्योंकि अब आपसे क्या पूछ रहा है वो, अब आपसे पूछ रहा है कि ये चाहिए उसको greater than equal to zero, मतलब ग्रेटर देन जीरो हो और इक्वल टू जीरो भी चलेगा, मतलब या तो जीरो हो या जीरो से बड़ा हो। तो जीरो या जीरो से बड़ा कहाँ कहाँ हो रहा है सर, ध्यान से देखना। पहली बात तो मैं पूछना चाह रहा हूँ जीरो से बड़ा कहाँ कहाँ हो रहा है। तो सर जीरो से बड़ा देखो इन इन जगह हो रहा है। जीरो से बड़ा कहाँ कहाँ हो रहा है? जीरो से वन के बीच में, थ्री बाई टू से थ्री के बीच में और थ्री से इन्फिनिटी के बीच में। क्या इस बात से तो कोई परेशानी नहीं है? पर उसने इक्वल टू जीरो भी बोला था, तो शैल आई से इक्वल टू जीरो जब बोल रहा है तो माइनस टू भी ले लेना सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप बात समझ रहे हो ना, क्योंकि माइनस टू शायद हम अवॉइड कर देते, पर माइनस टू पर भी ये जीरो हो रहा है तो इसको भी ले लेना। आप मेरी बात समझ रहे हो क्या? इवन बाकी सब वैल्यूज तो इंक्लूड होंगी ही होंगी, तो सोचने की जरूरत नहीं है। तो पहले मैं यहीं से शुरू करता हूँ, मैं इन वैल्यूज को ले ले रहा हूँ जहाँ पर वो ग्रेटर देन जीरो है। तो ग्रेटर देन जीरो कहाँ कहाँ है सर? वो ग्रेटर देन जीरो है वो जीरो से वन के बीच में, दोनों पर मैंने क्लोज्ड ब्रैकेट लगाया क्योंकि इक्वल टू जीरो अलाउड है। फिर कहाँ से कहाँ तक है सर? फिर है वो थ्री बाई टू से थ्री बाई टू से थ्री तक, थ्री को भी इंक्लूड करना है, और थ्री से इन्फिनिटी तक। तो बात सिंपल है ना सर, थ्री बाई टू से इन्फिनिटी कह दो, हाँ आप कह सकते हैं। तो मैं क्या कहूँगा, थ्री बाई टू से इन्फिनिटी। इसमें एक छोटी सी बात ये कि सर क्या माइनस टू को इंक्लूड करें। अब देखो ना माइनस टू पर ये जीरो होता है और माइनस टू पर जीरो होना अलाउड है क्या? हाँ सर, इसका जीरो होना अलाउड है। तो मैं इसमें एक और पार्ट इंक्लूड कर लूँगा कि सर इसमें एक और चीज़ आप ऐड कर लो जो कि क्या है, टू, टू नहीं, I am really sorry, minus two है ना। इसमें एक और टर्म इंक्लूड कर लो माइनस टू। क्या आप मेरी बात समझ पाए? इस तरीके से आप इसे मार्क करेंगे। I think एक आसान सिंपल सॉर्टेड सा बेहतरीन सा क्वेश्चन था। क्या यहाँ तक चीज़ें समझ आई? इस क्वेश्चन में क्या करेंगे सर, इसमें कैसे सोचेंगे? आसान है। क्यों आसान है सर? अभी भी आप फैक्टर्स को जीरो बनाओ। आई रिपीट माय स्टेटमेंट, आप फैक्टर्स को जीरो बनाओ। अब आप ये देख के मत घबराओ कि सर अभी तो हम एक्स माइनस थ्री और ये एक्स को लेकर सोचते हैं, अब आपने ये क्या अजीबो गरीब चीज़ें ले आए हो, two to the power x minus one, two power x minus, ये three to power x minus nine, इसका क्या करेंगे? मेरा कहना है आप फिर वही स्टेप फॉलो करो। पहले तो आप इन फैक्टर्स को जीरो बनाओ। जैसे इसको जीरो बनाए तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या मिली, जीरो। इसको जीरो बनाए तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या मिल रही है, थ्री। उस पर आ रहा हूँ, पर पहले इसको देखो। जब मैं बना रहा हूँ टू की पावर एक्स माइनस वन को जीरो, तो उससे क्या मिल रहा है, उससे मिल रहा है टू की पावर एक्स किसके इक्वल, वन के इक्वल। उससे क्या मिल रहा है, टू की पावर एक्स, अगर मुझे यहाँ वन लिखना है तो क्या मैं वन को टू की पावर जीरो लिख सकता हूँ? तो यहाँ से मुझे एक्स की वैल्यू क्या मिल रही है, जीरो। अब आपको बात समझ आ रही है क्या? मतलब ये कोई नई विशेष मुश्किल अलग बात नहीं है, ये वही बात है, घुमा फिरा कर बस उसने कह दिया। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, टू की power x minus one zero कब होगा सर? टू की power x minus one zero तब होगा जब टू की पावर एक्स वन होगी, यानी टू की पावर एक्स टू की पावर जीरो के इक्वल होगी। जब बेस सेम है तो पावर कंपेयर कर लो। यही बात यहाँ पर भी आपको दिखेगी अगर आपसे मैं पूछूँ तो थ्री की पावर एक्स माइनस नाइन भी कब जीरो होगा? गौर से देखो, जब आपका थ्री की पावर एक्स नाइन होगा, आप समझ रहे हो क्या? यानी मैं यहाँ से लिख सकता हूँ क्या थ्री की पावर एक्स नाइन कब होगा, जब थ्री की पावर एक्स थ्री स्क्वायर के इक्वल होगा। अब वापस बेस सेम है, पावर कंपेयर किया जाए तो एक्स कितना हो जाए, टू हो जाए। क्या अब आप मेरी बातें समझ पा रहे हैं जहां मैं आपको ले जाना चाह रहा हूँ? और अगर मैं इस फैक्टर की भी बात करूँ तो ये क्या है सर, ये है आपका x minus three is equal to zero, यानी यहाँ से क्या समझ आएगा, यहाँ से समझ आएगा कि x जो है वो कितना हो जाए, थ्री। मतलब मैंने तीन बातें निकाल ली सर, तीन क्या क्या बातें निकाल ली। एक तो आता है आपका जीरो, बिल्कुल सही बात है सर, ये रहा जीरो। एक आपका आ रहा है जीरो, वापस वही, तो वो तो वही जीरो, उसमें ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं। और आपके दो और वैल्यूज आ रही, टू और थ्री। सबसे पहले तो क्या ये बात आपको समझ आई, बस अब आप सोच लो वापस, आपके पास पॉइंट्स मिल गए। पॉइंट्स क्या क्या मिले सर, जो आपके टर्मिनेटिंग या क्रिटिकल पॉइंट थे, एक तो जीरो रहा, जीरो वही है, एक टू रहा और एक थ्री रहा। अब आप फिर वही सोच लो, आप तो जीरो टू और थ्री को प्लॉट कर लो अपने नंबर स्केल पर, है ना। तो फिर वही बात, माइनस इन्फिनिटी, कहीं पर जीरो होगा, कहीं पर टू होगा और कहीं पर थ्री होगा और ये प्लस इन्फिनिटी होगा। आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो। फिर वही बात, कहीं से भी शुरू करो, मैं कहता हूँ थ्री से बड़ी कोई वैल्यू लो, है ना, थ्री से बड़ी कोई वैल्यू लो। जैसे ही थ्री से बड़ी कोई वैल्यू ली, कोई भी ले लो, कोई भी ले लो चलेगा, है ना। जैसे ले लिया लेट्स से टेन मान लो, है ना, तो जैसे ही यहाँ रखा टेन तो ये पॉजिटिव, टू की power ten minus one, clear सी बात है सर पॉजिटिव। टू की power ten one zero two four बहुत बड़ी वैल्यू है, है ना। थ्री की पावर टेन बहुत बड़ी वैल्यू, उसमें से नाइन सब्ट्रैक्ट करेंगे पॉजिटिव, टेन माइनस थ्री पॉजिटिव। तो शैल आई से थ्री से इन्फिनिटी के बीच में ये डेफिनेटली पॉजिटिव रहेगा, बट थोड़ा सा केयरफुल रहना, थोड़ा सा केयरफुल रहना। अब टू से थ्री के बीच में भी एक बार देख लो, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर भी जीरो था और यहाँ पर भी जीरो था, तो थोड़ा यहाँ पे बिहेवियर फ्लक्चुएट होगा। खैर आप ध्यान से देख लो, जैसे कि मैं कहूँ टू से थ्री के बीच में देख लो, तो टू से थ्री के बीच में अगर देखना है तो लेट्स से मैं टू पॉइंट फाइव पर देख लूँ क्या, तो देख लो भाई टू पॉइंट फाइव पर। पर उससे पहले अगर ये बात पॉजिटिव आई है तो ये कहानी तो सॉर्टेड है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव चलेगा। लेकिन एक छोटे से पार्ट पर आपको ध्यान रखना है, कहाँ पर, जब ये आपका x भी जीरो है, टू की पावर एक्स माइनस वन भी जीरो है, बस इस वाले पार्ट में थोड़ा सा चीज़ें वल्नरेबल तरीके से होंगी। जीरो वाले जोन पर हम आते हैं, पर उससे पहले मैं इसी जोन की बात करता हूँ। टू और थ्री के बीच में टू पॉइंट फाइव लेके देख लो। टू पॉइंट फाइव मतलब क्या, देखो टू पॉइंट फाइव पॉजिटिव, टू की पावर टू पॉइंट फाइव बड़ा ही होना है क्योंकि टू की पावर टू फोर होता है, तो फोर माइनस वन और बड़ा ही होना है फोर से, तो पॉजिटिव। थ्री की पावर टू नाइन होता है, टू पॉइंट फाइव नाइन से भी बड़ा होगा तो ये भी पॉजिटिव, लेकिन two point five minus three negative, तो पॉजिटिव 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 लेकिन नेगेटिव, तो एक नेगेटिव के आ जाने से ये क्या हो जाएगा नेगेटिव, और एनीवे पॉजिटिव से नेगेटिव ही होगा। सेम बात अगर अब आप जीरो से टू के बीच देखें तो वो नेगेटिव था तो ये क्या रहेगा पॉजिटिव, बट फिर भी आपको यकीन नहीं हो रहा है, जैसे कि अगर आपको यहाँ लग रहा है कि टू की पावर एक्स और थ्री की पावर एक्स जैसी टर्म्स है तो थोड़ा केयरफुली चलना चाहिए। तो बिल्कुल आप जीरो से टू के बीच में कोई वैल्यू ले लो, जैसे कि वन, अगर वन लिया तो देखो वन, टू की पावर वन यानी two, two minus one one positive, तो पॉजिटिव पॉजिटिव। थ्री की power one three, three minus nine negative, one minus three negative, तो पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव, तो negative into negative positive, positive into anything is positive, मतलब positive into all both positive is positive, तो ये कितना आ जा रहा है, ये आपका पॉजिटिव आ जा रहा है। लेकिन अब मैं कह रहा हूँ जीरो से इस तरफ, अब आपको लग रहा होगा कि पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव तो वापस नेगेटिव, बट बस यही मैं कहना चाह रहा था कि देखो मुझे जीरो ना दो बार एज अ फैक्टर मिल रहा है तो टेक्निकली जीरो स्क्वायर वाली टर्म्स में मौजूद है। आप मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? तो यहाँ पर भी पॉजिटिव आएगा, क्यों समझो, माइनस इन्फिनिटी से जीरो के बीच में कोई भी आप नंबर ले लो, you take any number between minus infinity and zero, कुछ भी ले लो। लेट्स से मैंने ले लिया क्या, मैंने माइनस टेन ले लिया, समझना माइनस टेन यानी नेगेटिव है ना, तो मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ आपको याद रखने के लिए नेगेटिव। टू की पावर माइनस टेन, अब टू की पावर माइनस टेन कितना होगा, बहुत छोटा हो जाएगा क्योंकि one upon one zero two four, तो ये भी क्या हो जाएगा भाई, नेगेटिव है ना। थ्री की पावर माइनस टेन, तो वापस ये बहुत ही छोटी वैल्यू हो जाएगी, तो माइनस नाइन में से उसको ऐड करेंगे तो वो नेगेटिव ही होगा। Minus ten minus three negative, तो नेगेटिव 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 नेगेटिव, तो ये चार नेगेटिव मतलब क्या, मतलब ये पॉजिटिव। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? तो ये भी आपका पॉजिटिव होगा। ये दोनों सेम साइन के इसलिए क्योंकि जीरो आपका फैक्टर आपको दो बार मिला था, एक बार यहाँ और एक बार ये यहाँ। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? और इस वजह से जीरो स्क्वायर वाली फॉर्म में मौजूद था, मतलब इवन पावर में, और इसलिए वो आपको ई पॉजिटिव पॉजिटिव मिले। आप मेरा आइडिया समझ पा रहे हो क्या? मतलब बात बड़ी सिंपल सी सॉर्टेड सी ये है कि इस तरीके से इसका ये वेवी कर्व चार्ट या साइंस की मेथड आपकी क्रिएट होगी। मुझसे क्या पूछा जा रहा था? मुझसे पूछा जा रहा था लेस देन जीरो, तो ये नेगेटिव कब है सर? ये नेगेटिव टू से थ्री के बीच में, तो मैं इसका आंसर कहूँगा for all x which belong to which belong to two and three, तो दो से तीन के बीच में, ओपन ब्रैकेट क्यों? क्योंकि इक्वल टू नहीं लगा है, तो दो से तीन के बीच की सारी वैल्यूज के लिए एक्सप्रेशन नेगेटिव होगा। इसमें क्या था जो आपको नहीं पता? एक आसान question. With that let's move towards the next question. ये और अच्छा क्वेश्चन है और बेहतरीन क्वेश्चन है। सर इसमें सब कुछ अच्छा चल रहा है, ये भी आपने दे दिया, ये भी आपने दे दिया, ये भी आपने दे दिया, पर ये क्यों अजीब सा कुछ लिया है? अब जो है, है जीवन है, है ना, जैसी भी समस्या आएंगी साथ मिलकर मुकाबला करेंगे और देखेंगे। उसमें उसने कुछ और चीज़ें भी दी हैं। उसने एक्स को बोला है कि इसके बीच ही सोचना आप, उसने बोला है जो भी आप एक्स सोचो वो इसके बीच ही सोचना। तो हमारा जो आंसर आएगा और ये जो आंसर आ रहा है उसमें क्या लेंगे, इंटरसेक्शन, क्योंकि उसने एक कंडीशन तो खुद लगा दी ना, अब हम अपने अकॉर्डिंग आंसर निकाल लेंगे और उसमें और इसमें क्या ले लेंगे, इंटरसेक्शन, क्योंकि हमारा कुछ एक आंसर आएगा, बिल्कुल आएगा, जो कि लेस देन जीरो आपको देगा। इसका भी कुछ एक कंडीशन है, तो दोनों को जो सहमत करे, दोनों को जो सेटिस्फाई करे, जो बात दोनों को खुश रखे, हम वो बात करेंगे, विन विन सिचुएशन है ना। तो ज़रा देखते हैं सर कि इसको खुश कौन रखता है। तो फिर से क्रिटिकल पॉइंट्स ढूंढना शुरू किया है ना। तो टू की पावर एक्स माइनस वन को जीरो के इक्वल रखा, तो यहाँ से क्या मिल रहा है सर, टू की पावर एक्स, यहीं लिख देता हूँ है ना, टू की पावर एक्स के इक्वल मिलता है वन के इक्वल, तो यहाँ से क्या मिलता है टू की पावर एक्स टू की पावर जीरो के इक्वल, यहाँ से क्या मिलता है एक्स जीरो के इक्वल। तो पहला फैक्टर तो एक एक्स की वैल्यू क्या मिली, जीरो। और क्या मिल रहा है गौर से देखो, फिर मिल रहा है थ्री की पावर एक्स नाइन के इक्वल, थ्री की power x minus nine zero के इक्वल। यहाँ से मैं कंक्लूड कर चुका हूँ कि थ्री की पावर एक्स किसके इक्वल होगा, नाइन के, यानी आप क्या कहोगे थ्री की पावर एक्स थ्री स्क्वायर के इक्वल होगा, यानी आप क्या कहोगे भाई एक्स जो है वो टू के इक्वल। तो एक और फैक्टर मिला जीरो के बाद टू। अभी sine x minus cos x पर आ रहा हूँ, पर पहले मैं five to the power x minus one पर बात कर लेता हूँ, जहाँ से आपको वापस कुछ वही बात दिखेगी जो लास्ट क्वेश्चन में हमें दिखी थी, है ना। यहाँ से मैं क्या बोल सकता हूँ कि फाइव की पावर एक्स माइनस वन अगर जीरो के इक्वल चाहिए, मतलब फाइव की पावर एक्स वन के इक्वल चाहिए, मतलब फाइव की पावर एक्स फाइव की पावर जीरो के इक्वल चाहिए, मतलब एक्स किसके इक्वल चाहिए, जीरो के। क्या आपको कुछ नज़र आया?
क्या आपको कुछ नज़र आ रहा है? बहुत अच्छी बात है सर ये तो। फिर क्या, फिर सर एक मिनट, अब sine x minus cos x पर भी तो बात करो, तो एक और मैं टर्मिनेटिंग पॉइंट ढूंढना चाह रहा हूँ। Sine x minus cos x zero के इक्वल होना चाहिए, मतलब साइन एक्स कॉस एक्स के इक्वल होना चाहिए। अब यहाँ से आप क्या बोलोगे सर, यहाँ से आप क्या बोलोगे? मैं बोलूँगा कि थोड़ा सा ट्रिगो का नॉलेज यहाँ पे आपको होना चाहिए। ट्रिगो का नॉलेज क्या कहता है? ट्रिगो का नॉलेज कहता है कि आप साइन एक्स का ग्राफ बनाओ। साइन एक्स का ग्राफ पहले बना लो भाई। तो अगर मैं ये एक्स एक्सिस मान रहा हूँ और वाई एक्सिस मान रहा हूँ, जैसे कि मान लो ये है आपका वाई एक्सिस और ये है let's say x axis, है ना। मैं बस थोड़ा सा रैंडमली चीज़ें बना रहा हूँ, घबराना मत। तो सर हम साइन एक्स का ग्राफ बना रहे हैं, I am really sorry for this. अगर मैं पहले बना रहा हूँ साइन एक्स का ग्राफ, है ना, पहले मैं बना ले रहा हूँ साइन एक्स का ग्राफ। तो मान लो ये जो है आपका ये साइन एक्स का ग्राफ है, सुन रहे हैं क्या आप लोग? और ये साइन एक्स का जो ग्राफ है इसमें कुछ वैल्यूज़ हैं, जैसे कि ये क्या रही होगी सर, ज़ीरो, ये रही होगी पाई बाई टू, ये रही होगी पाई, ये रही होगी थ्री पाई बाई टू, ये रहती है टू पाई, ऐसे चलता चला जाता है। और इसी के साथ आपका कॉस एक्स का भी ग्राफ बन रहा होता है, वो कैसा बन रहा होता है, वो कुछ आपका ऐसा चल रहा होता है, है ना, कुछ इस तरीके से वो फॉलो कर रहा होता है। मैं बहुत ही प्रिसाइजली नहीं बना रहा हूँ, बट अपने गेस, अपने आइडिया से आपको चीज़ें बना के दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये कुछ पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट करते हैं, ये कुछ पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट करते हैं। जैसे इनका पहला जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आता है वो क्या आता है, वो आता है pi by four, pi by two और pi by pi by two zero के एग्जैक्ट बीच में पाई बाई फोर पर, है ना। फिर ऐसे ही करके ये पाई के आगे, पाई से वापस पाई बाई फोर डिस्टेंस पर वापस ही इंटरसेक्ट करते हैं। मतलब टेक्निकली अगर आप गौर से देखेंगे, अगर आप ध्यान से चीज़ें समझेंगे तो ये कुछ इस तरीके से चलते चले जाते हैं। जैसे कि देखो, ध्यान से सुनना, मैं बस आपसे कहना चाह रहा हूँ, हमारी रेंज उसने क्या दी है, हमारी जो एक्स को जो उसने रिस्ट्रिक्ट किया है वो रिस्ट्रिक्ट किया है माइनस पाई बाई टू से टू पाई के बीच में। तो आप ये पाओगे, आप ये देखोगे कि आपका ये जो कर्व है साइन एक्स और कॉस एक्स, ये पहली बार तो कहाँ मिल रहे होंगे, पहली बार मिल रहे होंगे पाई बाय फोर पे। मैं बस ये देखना चाह रहा हूँ साइन एक्स और कॉस एक्स के ग्राफ को देखकर कि ये दोनों सेम कहाँ कहाँ हो रहे हैं। तो पहला पॉइंट तो मिल रहा है मुझे पाई बाय फोर, मतलब एक्स की वैल्यू अगर पाई बाय फोर में रख दूँ तो वहाँ पर साइन एक्स भी उतना ही होता है जितना कॉस एक्स होता है। इसके बाद मुझे क्या मिल रहा है, इसके बाद सर जीरो से पाई बाय फोर आगे गए तो आपको मिला, बिल्कुल मिला। अगर आप पाई से पाई बाय फोर आगे जाओगे, पाई से पाई बाय फोर डिस्टेंस आगे जाओगे तो वापस आपको एक ऐसा पॉइंट मिलेगा जहाँ पर साइन एक्स और कॉस एक्स सेम होंगे। देखो ना आप, ये पॉइंट क्या है, ये पॉइंट है आपका पाई, और पाई से अगर आप पाई बाय फोर डिस्टेंस वापस आगे गए तो वापस आपको एक ऐसा पॉइंट मिलेगा। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? तो यानी मैं कहूँगा pi plus pi by four, pi plus pi by four का मतलब कितना होता है सर, वो हो जाता है आपका five pi by four. I hope आप मेरी बातें समझ पा रहे हैं। तो इस तरीके से साइन एक्स और कॉस एक्स सिर्फ एक वैल्यू पर नहीं, बहुत सारी वैल्यूज पर इस तरीके से पीरियोडिकली, इस तरीके से रिपीटेडली, रिकरिंगली ऑकर होंगे बार बार। आप मेरी बातें डाइजेस्ट कर पा रहे हैं, कंफ्यूजिंग तो नहीं हो रही है बात? तो इस तरीके से चलता चला जाएगा और भी आगे मिलेगा। जैसे कि अगर यहाँ से मैं आगे बढ़ूँ, है ना, अगर मैं ये ग्राफ को थोड़ा और कंटिन्यू करूँ, जैसे कि ये आपका कौन सा ग्राफ है, ये आपका कॉस एक्स का ग्राफ है, जो कि पाई पे कितना है, जो कि है पाई पे माइनस वन, है ना, थ्री पाई बाई टू पर ये वापस वन बन रहा है। मैं इसको थोड़ा ठीक से बनाता हूँ, really sorry for this part, है ना। मैं इसको और ठीक से थोड़ा बना के आपको हिंट देता हूँ कि देखो ये क्या बन जा रहा है फिर थ्री पाई बाई टू पर वन, है ना। ये कितना था पाई, मैंने ये टू पाई थोड़ा स्ट्रेच कर दिया इसलिए थोड़ा इस तरीके से जाएगा कि ये यहाँ कहीं है ना, थ्री पाई बाई टू पर ये वन हुआ है, टू पाई पर ये कैसे हो रहा होगा, है ना। थोड़ा सा मैं चीज़ें मतलब वो मैं बहुत सिमेट्रिकली नहीं बना पा रहा हूँ इसलिए चीज़ें थोड़ी ऐसी दिख रही होंगी, खैर छोड़ो। मैं बस आपसे कहना चाह रहा हूँ अभी ग्राफ मतलब मैंने बहुत अच्छे से नहीं बनाया, वो डिस्टेंस मैंने कुछ तो भी ले ली है, जैसे पाई से टू पाई की डिस्टेंस, ये three pi by two exact बीच में लेने के बजाय मैंने थोड़ा सा इधर ले लिया है, खैर जो भी है वो है, मतलब जीरो से पाई बस इतना लिया, पाई से टू पाई थोड़ा बड़ा ले लिया, तो बहुत अच्छा ग्राफ वो नहीं बन रहा होगा। आई होप आप समझ पा रहे हो। पर मैं आपको जो हिंट देना चाह रहा हूँ वो ये कि रिपीटेटिवली ऐसे आपको पॉइंट्स मिलते चले जाएंगे कि पाई बाय फोर पर साइन एक्स और कॉस एक्स सेम होते हैं, आई होप आपको पता है वन बाई रूट टू। फिर क्या मिलेगा आपको फाइव पाई बाई फोर जहाँ पे वो minus one by root two होते हैं। फिर ऐसी वैल्यूज़ आपको आगे मिलती चली जाएंगी। मैं बस आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, पहले तो आपको ये सबको बात समझ आ रही है क्या, मतलब इसके लिए मुझे एक्स की बहुत सारी वैल्यूज़ मिलेंगी, इसके लिए मुझे एक्स की ऐसी वैल्यूज़ मिलेंगी सर पाई बाय फोर भी मिलेगा, फिर फाइव पाई बाय फोर भी मिलेगा, और मुझे ऐसे और भी आगे वैल्यूज़ मिलती चली जाएंगी। पर मेरा मैटर ऑफ कंसर्न क्या है, मुझे तो बस माइनस पाई बाय टू से टू पाई के बीच में ही सोचना है। आई रिपीट माई स्टेटमेंट, मुझे एक्स को ना तो माइनस पाई बाय टू से पीछे लेकर जाना है, ना ही टू पाई से आगे लेकर जाना है, उस जोन में ही सोचना है इस पैटर्न के नंबर्स को। आपको पहले तो ये जो हमने क्रिटिकल पॉइंट सारे निकाले हैं ये चारों, इनको लेकर कोई डाउट या कोई कंफ्यूजन तो नहीं है क्या आपको हर एक बात अभी जो हमने समझी या देखने की कोशिश की ये समझ आई? आई होप इसमें तो कोई परेशानी कहीं से कहीं तक नहीं है। अब जब मैं आपसे बात करता हूँ कुछ चीज़ों को लेकर ऐसे कैसे कि सर नंबर स्केल पर चीज़ें प्लॉट करें तो बात करें, है ना। अब नंबर स्केल पर अगर प्लॉट करें चीज़ें तो देखो, अच्छा एक और बात, एक और बात ये कि अगर आप देखोगे माइनस पाई बाई टू तक, तो माइनस पाई बाई टू में भी प्रॉब्लम क्या आएगी सुनना, है ना। जैसे कि यहाँ ये जीरो है तो यहाँ कहीं लेट्स से माइनस पाई होगा, मैं बस बना ले रहा हूँ, और यहाँ कहीं माइनस पाई बाई टू होगा, है ना। तो आपका ये कॉस का ग्राफ तो कुछ ऐसा चल रहा होगा, ये आपका कॉस का ग्राफ है, और साइन का ग्राफ कैसा चल रहा होगा, साइन का ग्राफ आपका कुछ ऐसा, मतलब साइन का ग्राफ मैं ग्रीन वाले पार्ट से बना लेता हूँ, साइन का ग्राफ कुछ आपका ऐसा और फिर कुछ ऐसा चल रहा होगा। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ माइनस पाई बाई टू से जीरो तक कुछ इंटरसेक्शन नहीं मिला, जीरो से पाई तक बस एक जगह इंटरसेक्शन मिला, पाई से टू पाई में भी आपका फाइव पाई बाई फोर पर एक इंटरसेक्शन मिला और इसके अलावा नहीं मिल रहा है। मेरी बात आप समझ पा रहे हो क्या? ग्राफ थोड़ा यहाँ पे अच्छे से नहीं बना है पर आई होप आपके लिए वर्केबल है। मैं बस आपको ये देना चाह रहा हूँ कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो उसने डोमेन बताई है उसमें पाई बाई फोर और फाइव पाई बाई फोर पर ही मिलेंगे। थोड़े से और अप्रॉक्सीमेशन पर मैं बात करता हूँ, एक आइडिया आपसे देना चाह रहा हूँ, सुनना ध्यान से। पाई कितना होता है सर? पाई अप्रॉक्सीमेटली होता है थ्री पॉइंट वन फोर, है ना, अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यू। तो थ्री पॉइंट वन को अगर फोर से डिवाइड किया तो वन से थोड़ी छोटी वैल्यू मिलेगी, क्योंकि थ्री फोर से छोटा है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा हो तो वन से छोटी वैल्यू। अच्छा, थ्री इंटू फाइव ये हो जाता है फिफ्टीन, अगर ये 16 होता तो 4 का 4 टाइम्स हो जाता, पर ये है 15 तो 3.4 के आसपास कुछ हो गए, मतलब 3.8 3.9 ऐसा कुछ होगा, मतलब 4 से थोड़ा छोटा होगा। आप मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? इनकी अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यू मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि इसकी जो अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यू है वो 1 से थोड़ी छोटी होगी और इसकी जो अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यू है वो 4 से थोड़ी छोटी होगी। ये सब बातें क्यों कर रहे हो सर? बस मैं आपको कहना चाह रहा हूँ कि ये बातें हमारे पास होंगी, कोई परेशानी तो नहीं। अच्छा, उसने जो डोमेन आपको डिफाइन करके दिया है वो है माइनस पाई बाई टू से टू पाई। जब उसने आपसे कहा है माइनस पाई बाई टू से टू पाई, तो उसने आपको कहाँ से कहाँ तक बात करी है? माइनस पाई बाई टू का मतलब क्या, सोच के देखो। माइनस पाई मतलब 3.14, थोड़ी देर के लिए 3 मान लो, अगर 3 का हाफ करें तो 1.5, 3.14 मतलब थोड़ा सा और ज़्यादा, तो माइनस वन पॉइंट फाइव सिक्स या वन पॉइंट फाइव सेवन मान लो या 1.6 मान लो, तो मैं इसको अप्रॉक्सीमेटली मान लेता हूँ कितना, माइनस वन पॉइंट सिक्स। ऐसे ही अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यू ले रहा हूँ, एग्जैक्ट नहीं ले रहा हूँ, है ना। ऐसे ही टू पाई क्या होगा, पाई होता है थ्री, मान लो थोड़ी देर के लिए थ्री इंटू टू सिक्स, तो ये हो जा रहा है सिक्स पॉइंट टू के आसपास कुछ भी। मतलब मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ एग्जैक्टली ये होगी, बस कुछ अप्रॉक्सीमेटेड वैल्यूज मैं ले ले रहा हूँ क्योंकि मुझे नंबर से डील करना है, है ना। क्या ये बातें आपको समझ आ रही हैं? अब मैं आपको नंबर स्केल पर अपनी चीज़ें प्लॉट करने में निकाल कर लेकर जा रहा हूँ, चीज़ें कैसे हम करेंगे। आई होप यहाँ तक तो कोई परेशानी नहीं है, हर एक बात आपको समझ आई है जो हमने करने की अभी तक कोशिश की है। ये है मान लो अगर माइनस इन्फिनिटी और यहाँ है कहीं इन्फिनिटी, तो पहले तो हम वो पॉइंट्स ढूंढते हैं कि वो पॉइंट्स क्या क्या हैं। देखो भाई, पॉइंट मिले ज़ीरो टू, ज़ीरो ज़ीरो ही है, तो पॉइंट अभी तो मिल रहे हैं ज़ीरो और टू। पॉइंट कौन कौन से मिल रहे हैं भाई? ज़ीरो और टू। अच्छा, इसके अलावा क्या सर? इसके अलावा मुझे पाई बाय फोर और फाइव पाई बाय फोर भी मिल रहे हैं। तो पहले तो ज़ीरो और टू ही बना लेते हैं, है ना। तो मैं ऐसा कह लेता हूँ सर, यहाँ कहीं होगा ज़ीरो, है ना, और लेट्स से यहाँ कहीं होगा आपका टू, कोई दिक्कत तो नहीं है। अच्छा, उसके बाद मुझे पाई बाय फोर और फाइव पाई बाय फोर भी बनाने, तो टू वन से छोटा कौन है? पाई बाय फोर, वन से छोटा, तो ये टू है, तो यहाँ कहीं वन होगा और वन से छोटा कौन है? पाई बाय फोर, है ना, ये वन से कोई छोटी वैल्यू है। इसके बाद <clears throat> एक और वैल्यू थी फाइव पाई बाय फोर, जो कि फोर से थोड़ी छोटी वैल्यू है, तो मैं इसको लेकर अगर बात करूँ तो फाइव पाई बाय फोर कहाँ होगा? यहाँ कहीं आपका क्या मिल जाएगा, फाइव पाई बाय फोर। पहले तो ये जो वैल्यूज़ बनाई जा रही हैं इनसे तो कोई परेशानी नहीं है। इसके अलावा दो वैल्यूज़ और हैं, कौन कौन सी भाई? इसके अलावा दो वैल्यूज़ और हैं जो उन्होंने आपसे लेने को कही थी, वो क्या है? माइनस वन बाई सिक्स से सिक्स पॉइंट टू तक, है ना, माइनस वन बाई सिक्स से सिक्स पॉइंट टू तक। अब माइनस वन बाई सिक्स मतलब क्या? मतलब यहाँ कहीं, यहाँ कहीं मतलब ये हो जाता है माइनस पाई बाई टू से सिक्स पॉइंट टू, तो ये अप्रॉक्सीमेटली फोर के आसपास टच कर रहा है, तो फोर से और आगे मतलब ये आपका सिक्स पॉइंट टू यानी टू पाई होगा। ये कुछ अप्रॉक्सीमेशन के बेसिस पर मैंने इन पॉइंट्स को आपके नंबर स्केल पर प्लॉट किया है। पहले तो ये बात आपको समझ आ रही है क्या? क्वेश्चन में उसने ये कहा है कि आपका जो भी आंसर हो हमें फर्क नहीं पड़ता, पर आप अपने आंसर को इसमें ही रखना, माइनस पाई बाई टू से टू पाई के बीच में। तो हमारा जो भी आंसर आएगा हमें इसके पहले वाले और इसके बाद वाले जोन से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो रेकरिंग है, वो पीरियोडिक फंक्शन है, तो बहुत पैटर्न दिखाएगा, तो हमें उन सारे पैटर्न्स में नहीं उलझना है, हमें बस इससे इसके बीच में देखना है। कंडीशन समझ आइए, आई होप ये कंडीशन आप देख पा रहे हो। आपके लिए माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के बीच में देखने का सवाल नहीं है, ये सवाल है माइनस पाई बाई टू से टू पाई के बीच में। आप समझ पा रहे हो ना, उसने खुद रिस्ट्रिक्ट कर दिया, तो आपको आंसर बस यहीं देखना है। आपको अपने क्वेश्चन को यहाँ से यहाँ तक लिमिट करना है, है ना, ये यहाँ तक। क्या ये बात आप समझ पाए? आपको अपने क्वेश्चन को यहाँ तक लिमिट करना है, इस जोन में देखना है। कोई दिक्कत तो नहीं है इस बात से? चलो देख लेंगे सर, पर पहले हम अपना साइन स्कीम तो शुरू करें। बिल्कुल शुरू करो भाई। तो हम शुरुआत कहाँ से करेंगे? हम राइट मोस्ट साइड से शुरू करेंगे, है ना। टू पाई से बड़ी कोई वैल्यू लेते हैं, बहुत बड़ी वैल्यू मत लेना, बस एक अपना रैंडम सा जोन लेना। और अगर वो नहीं भी लेनी है तो आप तो यहाँ पर ये वैल्यू देख लो। आप कौन सी वैल्यू देख लो? आप फाइव पाई बाय फोर और टू पाई के बीच की वैल्यू देख लो। आप यहाँ पे कोई देख लो, यहाँ कोई देख लो, यहाँ कोई देख लो, यहाँ कोई देख लो, बस वो रूट की रिपीटेटिवनेस हो, यानी रूट की अगर पावर इवन या ऑड हो, स्पेसिफिकली इवन, तो फिर उस पर क्या चीज़ें होंगी वो भी याद रखना। आई होप आप भूले नहीं हो। तो मैं इन एक एक पॉइंट्स पर आपसे बात करना चाह रहा हूँ। आई होप पहले तो आपको ये सारी बातें समझ आ रही हैं, ये कैसे हमने इन सब चीज़ों को लेकर ये पूरे नंबर स्केल पर ये सारे पॉइंट्स प्लॉट किए हैं, ये हमने कैसे यहाँ पर हर एक चीज़ निकाली है, ये चीज़ें कैसे सोची हैं, इन सारी बातों में तो कहीं पर कोई परेशानी नहीं है। अब हम इनइक्वालिटी को देखना शुरू करते हैं। ध्यान से देखो भाई, सिंपल सी बात है, बहुत सॉर्टेड सी बात है, यहाँ पर देखना है ना। टू की पावर एक्स माइनस वन, थ्री की पावर एक्स माइनस नाइन और फाइव की पावर एक्स माइनस वन। सोच के देखना, बड़ी सिंपल सी बात है। मैं अगर आपसे यहाँ पर पूछूं, मेरे लिए टू पाई के बियॉन्ड वाले जोन से कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं अभी इस जोन में देख रहा हूँ, है ना, क्योंकि उसके बाद जो भी हो रहा हो वो फ्लक्चुएट होगा, क्योंकि ऐसे वैल्यूज और मिलेंगे पाई बाय फोर और फाइव पाई बाय फोर जैसे, तो उसके बियॉन्ड उसने खुद आपको रोक दिया कि आप मत उलझो, आप टू पाई के पहले देखो। फाइव पाई बाय फोर हम क्लियरली जान पा रहे हैं थ्री पॉइंट समथिंग कुछ है, मतलब थ्री से तो बड़ी वैल्यू, बस इतना मान के चलो, है ना। मान लो थोड़ी देर के लिए थ्री। अब सुनना, मेरे पास x की वैल्यू थ्री से कोई बड़ी वैल्यू है, आप मान लो 3.5, जो भी आपको मानना है। अब आप सोच के देखो, मैं इस जोन में ढूंढना चाह रहा हूँ, समझने की कोशिश करना, थ्री से कोई भी बड़ी वैल्यू, लेट्स से 3.5, यहाँ 3.5 रखा पॉजिटिव, 3.5 यहाँ रखा तो पॉजिटिव, 3.5 यहाँ रखा तो पॉजिटिव। इसकी वैल्यू क्या होगी? Sine x minus cos x, किसके लिए sir? Sine x minus cos x five pi by four से टू पाई के बीच में। सुनना ध्यान से, यहां पर है ये फाइव पाई बाय फोर और ये है आपका two pi. Five pi by four से टू पाई के बीच में ये है आपका कॉस एक्स और ये है आपका साइन एक्स। आप समझ पा रहे हो क्या? और कॉस एक्स और साइन एक्स में ऊपर कौन है सर? ऊपर है कॉस एक्स और साइन एक्स नीचे है। तो शैल आई से अगर कॉस एक्स बड़ा है साइन एक्स से तो sine x minus cos x negative होगा। कॉस एक्स बड़ा है साइन एक्स से तो cos sine x minus cos x negative होगा, क्योंकि कॉस एक्स बड़ा है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं, बड़ी सिंपल सी बात, प्लीज ध्यान से सुनो। कंक्लूजन है positive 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 but negative, तो तीन पॉजिटिव एक नेगेटिव, ये क्या बनाएगा इसको नेगेटिव। मतलब सबसे पहली बात तो ये कि ये क्या रहा नेगेटिव। कुछ मत सोचो, ये पॉजिटिव कह दो, इसे नेगेटिव कह दो, इसे आप पॉजिटिव कह दो। लेकिन ज़ीरो पर आकर मैं फिर अटक जा रहा हूँ, मैं ज़ीरो पर आकर फिर रुक रहा हूँ, क्योंकि ज़ीरो ना हमारा दो चीज़ों के लिए आया था।
ज़ीरो हमारा दो चीज़ों के लिए आया था, और अगर ज़ीरो दो चीज़ों के लिए आया था तो फिर से हम थोड़ा सोचेंगे कि अगर ये वाला पॉजिटिव है तो ये भी क्या रहेगा, पॉजिटिव। आप मेरी बात समझ पाए क्या? आप आराम से बैठकर चेक कर लो, यही फाइनल आपकी वैल्यूज होंगी। कैसे किया? वही आपका ऑल्टरनेट सेगमेंट, किसी एक सेगमेंट को ढूंढ लिया पहले। दूसरी बात, दूसरी बात ये प्लीज़ ध्यान से सुनना कि आपने बस ज़ीरो पर आकर थोड़ा ध्यान से देखा, क्योंकि ज़ीरो दो आपके फैक्टर्स का रूप था, दो फैक्टर्स की ये वैल्यू ज़ीरो बना रहा था, इसलिए ज़ीरो को दोनों जगह लेफ्ट और राइट दोनों पर पॉजिटिव बनाया। ये बात समझ आई क्या? मतलब मुझसे क्या पूछ रहा है वो, मुझसे बड़ी सिंपल सी बात वो पूछ रहा है। मुझसे क्या पूछ रहा है भाई कि आपका ये नेगेटिव कहाँ है, आपका ये लेस देन ज़ीरो कहाँ है। तो लेस देन ज़ीरो सर दो जगह है, एक ये वाला जोन और एक ये वाला जोन। तो मैं क्या कहूँगा, एक्स जो बिलोंग करेगा आपका किसको करेगा सर, पाई बाय फोर से कहाँ तक, टू तक। क्या बात समझ आई? या फिर कहाँ तक सर, फाइव पाई बाय फोर से टू पाई तक। क्या ये पूरा क्वेश्चन और इसका सोल्यूशन समझ आया? बहुत टफ, बहुत डिफिकल्ट तो नहीं है। I hope trigo के साथ आप थोड़ा कोऑर्डिनेशन बना पा रहे हैं, बहुत मुश्किल चीज़ें नहीं लग रही हैं और अच्छे से चीज़ें समझ आ रही हैं। ये हम क्या कर रहे हैं भाई, ये हम अपनी IIT-JEE mains और जे डबल ई एडवांस्ड है ना मैथमेटिक्स की तैयारी कर रहे हैं ना। स्पेसिफिकली अगर आपसे बात करूँ तो हम ये एडवांस और मेंस के मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की बहुत कॉम्प्रहेंसिव तैयारी कर रहे हैं। हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कर चुके हैं, कैलकुलस चल रहा है, वेक्टर्स इन थ्री डी इसके बाद आएगा, फिर हम एल्जेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री। कोऑर्डिनेट में आपके कोऑर्डिनेट सिस्टम मतलब Cartesian system, straight lines, pair of straight lines, circle, parabola, ellipse और हाइपरबोला कवर किया। कैलकुलस में आपके Functions and relations चल रहा है, इसके बाद limits, continuity, differentiation, differentiability, application of derivatives, maxima, minima, monotonicity, ये सब कुछ, और इसके बाद फिर indefinite integration, definite integration, area under the curve, और इस तरीके से आपके डिफरेंशियल इक्वेशंस के साथ कैलकुलस खत्म करेंगे। Vectors in three D sorted से दो टॉपिक्स हैं, कवर करेंगे, और उसके बाद एल्जेब्रा जहाँ पे सारे आपके इंडिविजुअल टॉपिक्स जैसे कि complex numbers, quadratic equations, logarithm, statistics, binomial theorem, permutation and combination, probability, progression, mathematical reasoning, ऐसे हर एक जो सिंगल सिंगल आपके इंडिविजुअल टॉपिक्स हैं, डिटर्मिनेंट्स, मैट्राइसेस, सब कवर करेंगे। फिर क्या करेंगे, ट्रिग्नोमेट्री, जहाँ पे trigonometric ratios, trigonometric identities, trigonometric functions, आपके इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, आपके properties and solutions of triangles, ऐसा करके हर एक चीज़, मतलब आप चैप्टर का नाम लीजिए, I am ensuring कि हम करेंगे। IIT-JEE में और जे डबल ई एडवांस में जो भी हर एक चीज़ आती है बहुत प्रॉपरली डिटेल मैनर में थरली करेंगे। आप बस निश्चिंत होकर अपनी पढ़ाई जारी रखें।
नोट्स बनाएं, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें और हर वो चीज़ जो पूछी जाती है प्रॉपरली करेंगे, क्योंकि हम सारे चैप्टर्स के सारे कंसेप्ट्स करेंगे, उन्हें एग्जाम्पल से कंसोलिडेट करेंगे। उसके बाद हम एक्सरसाइजेस के हर वैरायटी के क्वेश्चंस कंसोलिडेट करेंगे ताकि सारे चैप्टर्स के हर कंसेप्ट को आप रिवाइज कर पाएँ और उन्हें मजबूत बना पाएँ, चाहे वो सिंगल करेक्ट कैटेगरी के हों, मल्टीपल करेक्ट ऑप्शन हो, more than you know matrix match type हो, या फिर लिंक्ड कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड हो, या फिर आपके न्यूमेरिकल आंसर टाइप, हर वो तरह के क्वेश्चन जो एग्जाम आपसे पूछती है। तो एक अच्छी तैयारी और यकीनन तौर पर चैप्टर को कल्मिनेट करेंगे उससे आए हुए सारे previous years questions JEE advance के सॉल्व करके, ताकि आपको यकीन दिला पाएँ कि IIT-JEE मेंस ही नहीं जो कि जेईई एडवांस का सबसेट है, हम जेईई एडवांस जो कि सुपर सेट है, जो कि और टफ एग्जाम है इसके कंपैरिजन में, या जो हमारी सबसे अच्छा लेवल, सुपर लेवल या सबसे बड़ा लेवल है, हम उसकी तैयारी कर रहे हैं। आपको ये यकीन, फेथ दिलाएंगे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के साथ। इस तरीके से एक मजबूत तैयारी ये है और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। सबसे खास और सबसे ज़रूरी बात, मेरा यकीन है आप जानते हो कि ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। हम किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक hundred percent free of cost quality online education देते हैं। हम कोई चार्जेस नहीं लेते, कोई हिडन कॉस्ट नहीं होती, कोई सब्सक्रिप्शन खरीदने को नहीं कहते। We are absolutely hundred percent free of cost quality online education platform. हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए आप टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। With that, let's call it a day here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much.